Maruti Suzuki S-Presso एक ऐसी गाड़ी है जो कि काफ़ी अच्छा माइलेज देती है एंड सेकंड हैंड में अगर आप इसे खरीदते हो तो ये काफ़ी ज़्यादा औसम गाड़ी होने वाली है। आज हम इस वीडियो में इसी गाड़ी के बारे में बात करने वाले हैं। स्वागत है आप सभी लोगों का MotorSpark के चैनल पर। हम इस चैनल पर बहुत सारी सेकंड हैंड गाड़ियों के बारे में बात करते रहते हैं एंड आज की वीडियो में हम लोग मारुति S-Presso के बारे में बात करने वाले हैं कि टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में अगर आप इस गाड़ी को खरीदते हो तो किस प्राइसिंग रेंज में आपको लेनी चाहिए, क्या गलतियाँ हो सकती हैं अगर आप इसे खरीदते वक्त कर सकते हो एंड सारी चीज़ों के बारे में बात करूँगा। चलो वीडियो को डायरेक्ट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं स्टार्ट करूंगा इसके इंजन से। तो यार आपको इसमें आपको इसमें एक पेट्रोल इंजन मिलेगा और जो कि आपको करीब करीब इसमें K ten B type engine type है इसका, बेसिकली इस टाइप में मिलता है। एंड जो इसकी मैक्स पावर है वो है sixty seven B H P की है five thousand five hundred R P M पे। एंड वहीं पे आप अगर इसकी मैक्स टॉर्क देखोगे तो वो नाइंटी एन एम की टॉर्क देखने को मिल जाती है। अब अगर आपको मैं इसमें पेट्रोल का माइलेज बताऊं तो इक्कीस किलोमीटर पर लीटर का आपको इसमें माइलेज देखने को मिलता है। Drive train F W D है एंड ट्रांसमिशन आपको इसमें पांच गियर्स का देखने को मिल जाता है। ओके, अब यार बात करूं इसकी कैपेसिटी की तो इसमें बेसिकली पांच पर्सन्स बैठ सकते हैं। बूट स्पेस दो सौ चालीस लीटर्स का देखने को मिल जाता है and fuel tank capacity सत्ताईस लीटर्स की देखने को मिलेगी। ठीक है, ये सब तो बात हो गई, थोड़ी हमने टेक्निकली बात कर ली। अभी अगर हम इसके थोड़े फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको सारे बेसिक फीचर्स तो देखने को मिल ही जाते हैं, जैसे कि पावर विंडो, पावर ए सी वगैरह, ये सब कुछ देखने को मिल जाता है। इंफोटेनमेंट सिस्टम भी काफी औसम देखने को मिल जाता है। बट साथ ही साथ इसमें आपको एयर बैग्स तो देखने को मिलेंगे, एन सी ए पी रेटिंग भी अच्छी खासी है, सीट बेल्ट वार्निंग वगैरह भी है एंड ओवर स्पीडिंग वार्निंग वगैरह भी देता है। बट इसमें थोड़ी बहुत चीजें जैसे आप बोल सकते हो इसमें कोई भी चाइल्ड सीट एंकर पॉइंट्स नहीं मिलते हैं, जो कि आप इस गाड़ी से एक्सपेक्ट भी नहीं करोगे इतना ज्यादा है, क्योंकि भाई ये गाड़ी बेसिकली पांच लोगों को बैठा लेती है और इंडिया में इतना बहुत होता है। अगर ये भी है तो ज्यादा लोग सेफ्टी वगैरह भी नहीं देखते। अब अगर आप इसे नहीं खरीदने जाते हो तो पांच लाख करीब तक का आपको इस पे प्राइस देखने को मिल जाता है। बट अगर आप वहीं इसे सेकेंड हैंड मार्केट में खरीदने जाते हो तो सेकेंड हैंड मार्केट में आपको ये काफी औसम प्राइस पे मिलेगी। अब यार देखो, सेकेंड हैंड मार्केट में आप इसे इजीली दो लाख से उठा सकते हो एंड ऊपर जाते जाते आप मैक्स टू मैक्स इसके ऊपर तीन से चार लाख रुपए तक ही खर्च करना, इससे ज़्यादा सेकंड हैंड मत ही लेना। आप थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा पैसा डाल के एक बिल्कुल एक नई गाड़ी खरीद सकते हो, मारुति सुजुकी S-Presso जो है। और ये जो मैं दो से ढाई लाख रुपए की बात कर रहा हूँ, ये आपको बहुत पुरानी गाड़ी की बात नहीं कर रहा हूँ, बल्कि आपको दो हज़ार इक्कीस बीस तक की भी गाड़ियां भी मिल जाएंगी दो से ढाई लाख रुपए तक के प्राइस रेंज में, अगर आप दिल्ली में किसी मार्केट में सर्च करते हो सेकेंड हैंड मार्केट में। एंड बेसिकली मैं सिर्फ दिल्ली के मार्केट की बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं दिल्ली के मार्केट का हाल थोड़ा बहुत जानता हूँ। बाकी मैं अगर आप किसी और एरियाज में रहते हो, कहीं और रहते हो तो वहाँ का मुझे कोई इतना नहीं पता। बट अगर आप दिल्ली में आके परचेज करना चाहते हो तो काफी सारी जगहों पे आपको दो लाख से स्टार्ट होके ढाई लाख तीन लाख तक की ये गाड़ी आराम से बहुत इजीली मिल जाएगी। अब यार बहुत ही बढ़िया गाड़ी है। एक तो यार ये माइलेज बहुत अच्छा निकाल देगी, प्लस अगर आप इसे कैब बनाने की सोच रहे हो तो यार सी एन जी में भी बहुत अच्छी माइलेज दे देती है। आपको पच्चीस से तीस तक का माइलेज देखने को मिल जाएगा अगर आप सी एन जी में चलाओगे। आपको इसमें कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। अगर देखो यार मैं बोलूँगा आप इसे लॉन्ग लॉन्ग ट्रिप्स के लिए ना ही यूज़ करो। अगर आप इसे पर्सनल यूज़ के लिए करोगे तो लॉन्ग ट्रिप्स के लिए बेसिकली ये गाड़ी नहीं है, बट आप शहरों में चलाना चाहते हो तो बेसिकली कैब बनाकर भी चलाना चाहते हो तो ये गाड़ी सबसे बढ़िया, आप खरीद सकते हो, इसकी तरफ जा सकते हो। दो से दो लाख से अगर आपका बजट स्टार्ट है किसी सेकंड हैंड गाड़ी में आप इन्वेस्ट करना चाहते हो एंड बहुत ही ज़्यादा पुराने मॉडल की गाड़ी भी नहीं चाहते कि बहुत ज़्यादा पुराना मॉडल ना हो एंड बिल्कुल नई टाइप की गाड़ी चाहते हो तो आप इस गाड़ी के साथ जा सकते हो। और ये गाड़ी आपसे दो से तीन लाख रुपए लेगी एंड ईजिली गाड़ी ये बहुत ही अच्छी मिल जाएगी। हो सकता है आपको थोड़ा बहुत मेंटेनेंस कॉस्ट भी इसके ऊपर इन्वेस्ट करना पड़े, क्योंकि ये थोड़ी बहुत अगर पुरानी गाड़ी मिलेगी तो उसमें दिक्कत मिलेगी आपको, बट ये गाड़ी सबसे बढ़िया है। अब देखो यार इसका मेंटेनेंस कॉस्ट भी ज़्यादा नहीं है, इसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है। छोटी सी गाड़ी है तो पार्किंग की भी ज़्यादा सिस्टम नहीं होगा, दिक्कत नहीं होगा। अगर आप दिल्ली जैसे शहरों में या फिर और ज़्यादा जो जहाँ पे बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं रहती पार्किंग के लिए, अगर आप वहाँ इस गाड़ी को इस्तेमाल करने वाले हो तो इसमें बेसिकली कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, आप इजीली इस गाड़ी को इस्तेमाल कर सकते हो। अब लास्टली यार बात करूंगा कि अगर आप इसे परचेस करने जा रहे हो तो यार मैं हमेशा हर वीडियो में अपने यही बोलता हूँ कि आप अपने साथ एक अच्छे से मैकेनिक को ले जाओ जो कि चेक कर सके कि हाँ इसके अंदर कुछ खराबी नहीं है एंड आप इसे फाइनल कर सकते हो। क्योंकि अगर आप यार देखो अच्छी नॉलेज नहीं रखते हो गाड़ियों की तो आप अच्छे से पता नहीं लगा पाओगे कि गाड़ी में क्या डिफेक्ट है, गाड़ी में क्या दिक्कत है। हो सकता है इंजन में कुछ दिक्कत हो एंड उसके आपके ऊपर बीस पच्चीस तीस पचास हज़ार रुपये तक भी लग जाए, सर्विसिंग में बहुत ज़्यादा रुपये लग जाएँ, अंदर से कुछ गायब हो, कुछ भी नहीं पता क्या हो सकता है। इसीलिए अपने साथ किसी एक इंजीनियर को ज़रूर ले जाएँ, मैकेनिक को ज़रूर ले जाएँ जो चेक कर सके आपकी गाड़ी को एंड बेसिकली आपको ये बता सके कि इस गाड़ी में ये प्रॉब्लम है, ये दिक्कत है एंड वो उसको फाइनल करके दे देगा। सो I hope आप लोगों को सब कुछ क्लियर हो गया होगा। बाकी मैंने नैनो, अल्टो और ऐसी सेंट्रो वगैरह के ऊपर बहुत सारी गाड़ियों के ऊपर वीडियो बना रखी है। फिफ्टी कार्स के ऊपर मैं वीडियोस बनाने वाला हूँ इस साल के अंदर, जो कि सेकंड हैंड आती हैं एंड करीब सात से आठ वीडियोस मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और मेरे चैनल पर भी जाके चेकआउट कर सकते हो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।